नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने e-exams चैनल पर। मैं आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपकी लाइव में SSC GD की प्रैक्टिस सेट की सीरीज, जिसमें आज आपका प्रैक्टिस सेट सत्तर है, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जिस इसमें प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन हैं जो कि आ चुके हैं पेपरों में। इसलिए आप हमारी इस सीरीज से जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। नमक सत्याग्रह आंदोलन के लिए महात्मा गांधी ने लगभग कितनी दूरी तय की? ऑप्शन ए 350 मील, या ऑप्शन बी 400 मील, या ऑप्शन सी 241 मील, या ऑप्शन डी 123 मील। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, 241 मील की दूरी तय की थी। इसकी व्याख्या भी जानते हैं। नमक सत्याग्रह आंदोलन के लिए महात्मा गांधी ने लगभग 241 मील की दूरी तय की थी। नमक सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1950 में भारतीय संविधान द्वारा देश को शासित करने वाले मौलिक दस्तावेज के रूप में किस अधिनियम को प्रस्तावित किया गया था? ऑप्शन ए चार्टर अधिनियम 1773 को, या ऑप्शन बी भारत सरकार अधिनियम 1935 को, या ऑप्शन सी मार्लो मिंटो अधिनियम, या ऑप्शन डी भारतीय परिषद अधिनियम 1861 को। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह भारत सरकार अधिनियम 1935 को किया। इसकी व्याख्या भी देखते हैं। 1950 में भारतीय संविधान द्वारा देश को शासित करने वाले मौलिक दस्तावेज के रूप में भारत सरकार अधिनियम 1935 को प्रस्तावित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऋग्वेद को कितने मंडलों में विभाजित किया गया है? ऑप्शन ए सात मंडलों में, या ऑप्शन बी पांच मंडलों में, या ऑप्शन सी दस मंडलों में, या ऑप्शन डी बारह मंडलों में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, इसे दस मंडलों में विभाजित किया गया है। इसकी व्याख्या देखते हैं। ऋग्वेद को दस मंडलों में विभाजित किया गया है। इनमें से दो से सात तो प्राचीनतम अंश हैं और प्रथम और दसम मंडल सबसे बाद में जोड़े गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्राग ऐतिहासिक काल के पहले युग को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए नवपाषाण काल युग, या ऑप्शन बी धातु युग, या ऑप्शन सी ताम्र पाषाण युग, या ऑप्शन डी पुरापाषाण युग। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, इसे पुरापाषाण युग कहते हैं। इसकी व्याख्या देखते हैं। प्राग ऐतिहासिक काल के पहले युग को पुरापाषाण काल युग कहा जाता है। धातु में सबसे पहले तांबा आगमन के बाद काल को ताम्रपाषाण काल युग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रांस यात्री फ्रांसवा वर्नियर किस वर्ष भारत आया? ऑप्शन ए सोलह सौ अठहत्तर में, या ऑप्शन बी एक हजार तीस में, या ऑप्शन सी सोलह सौ छप्पन में, या ऑप्शन डी सोलह सौ बासठ में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, सोलह सौ छप्पन में आया था। इसकी व्याख्या देखते हैं।
कांची यात्री फ्रांस बनियर सोलह में मुगल बादशाह शाहजहां के काल में आया था। इसने मुगल साम्राज्य का उल्लेख इतिहास ट्रेवन इन मुगल एम्पायर के किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गरबा एक लोक नृत्य है जिसकी उत्पत्ति खाली जगह में हुई थी। ऑप्शन ए महाराष्ट्र में, या ऑप्शन बी बिहार में, या ऑप्शन सी राजस्थान में, या ऑप्शन डी गुजरात में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह गुजरात में हुई है गरबा की उत्पत्ति। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। गरबा एक लोक नृत्य जिसकी उत्पत्ति गुजरात में हुई थी, जो गुजरात का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। राजस्थान का लोक नृत्य घूमर है, बिहार का लोक नृत्य जाट जाट ने और विदेशिया नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में हिम तेंदुआ परियोजना की शुरुआत खाली जगह में की गई थी। ऑप्शन ए 2014 में, या ऑप्शन बी 2012 में, या ऑप्शन सी 2006 में, या ऑप्शन डी 2009 में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह 2009 में की गई थी। इसकी व्याख्या देखते हैं। हिम तेंदुआ परियोजना 2009 में शुरुआत की गई थी। यह उन राज्यों में शुरू की गई थी जहां हिम तेंदुओं की आबादी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के कुछ हिस्सों में किसान अपने खालिया की पूजा करके पोला त्योहार मनाते हैं। ऑप्शन ए खेती के औजारों की, या ऑप्शन बी बैल की, या ऑप्शन सी पूर्वजों की, या ऑप्शन डी खेत की। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, इसमें बैलों की पूजा की जाती है, ये अपने बैल की पूजा करती हैं। इसकी व्याख्या देखते हैं। पोला त्योहार छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश एवं महाराष्ट्र में मनाया जाता है। इस त्योहार के दिन किसान अपने बैल की पूजा करते हैं और उसे सजाते हैं। पोला का त्योहार भादो माह की अमावस्या को मनाया जाता है, जिसे पिठोली अमावस्या भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बेरीनाग का जल स्रोत उत्तर भारत की नदी खालिया का मुख्य स्रोत है। ऑप्शन ए झेलम का, या ऑप्शन बी रावी का, या ऑप्शन सी प्यास का, या ऑप्शन डी चिनाब का। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह झेलम नदी का है। इसकी व्याख्या देखते हैं। झेलम सिंधु की सहायक नदी है जो कश्मीरी घाटी के दक्षिण पूर्वी भाग में पीर पंपाल पर्वत में स्थित बेरीनाग झील से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन ए अंडमान निकोबार में, या ऑप्शन बी लक्षद्वीप में, या ऑप्शन सी गोवा में, या ऑप्शन डी पांडिचेरी में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये अंडमान निकोबार में पाए जाते हैं सक्रिय ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी पाई जाती हैं। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। बैरन द्वीप भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। यह अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। अंतिम बार यह ज्वालामुखी 28 मई 2005 में फटा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इनमें से केंद्र सरकार के साथ साथ राज्य सरकार के बारे में भी सरोकार परिलक्षित होते हैं। ऑप्शन ए संघ सूची में, या ऑप्शन बी संघीय सूची में, या ऑप्शन सी राज्य सूची में, या ऑप्शन डी समवर्ती सूची में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, या समवर्ती सूची में किए जाते हैं। इसकी व्याख्या देखते हैं। समवर्ती सूची में केंद्र सरकार के साथ साथ राज्य सरकार के बारे में भी सरोकार परिलक्षित होते हैं। समवर्ती सूची का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया के संविधान से अंगीकृत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति मृत्युदंड को क्षमा कर सकते हैं? ऑप्शन ए अनुच्छेद अठहत्तर के तहत, या ऑप्शन बी अनुच्छेद पच्चीस, या ऑप्शन सी अनुच्छेद बहत्तर, या ऑप्शन डी अनुच्छेद पिछहत्तर। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह अनुच्छेद बहत्तर के तहत कर सकते हैं। इसकी व्याख्या भी देखते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को किसी के अपराध के लिए सिद्ध दोष ठहराव गए किसी व्यक्ति को क्षमा, उसका प्रतिलंबन, विराम या परिहार करने की अथवा दंडादेश की विलंबन, परिहार या लघुकरण करने की शक्ति होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश के बाद किस राज्य में लोकसभा सीटों की संख्या सबसे अधिक है? ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश में, या ऑप्शन बी महाराष्ट्र में, या ऑप्शन सी बिहार में, या ऑप्शन डी तमिलनाडु में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह महाराष्ट्र में है सबसे ज्यादा लोकसभा की सीटें। इसकी व्याख्या भी देखते हैं। उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र राज्य में लोकसभा की सीटों की संख्या अड़तालीस सबसे अधिक है। उत्तर प्रदेश में अस्सी है, महाराष्ट्र में अड़तालीस है, पश्चिम बंगाल में बयालीस है और बिहार में चालीस सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हरित क्रांति में किसे शामिल नहीं किया गया है? ऑप्शन ए गांव के लड़कों के सुधार को, या ऑप्शन बी बीजों को अधिक उपज देने वाली किस्मों को, या ऑप्शन सी सिंचाई की अच्छी तरह विकसित प्रणाली को, या ऑप्शन डी खेतों को उन्नत तकनीकी के उपयोग को। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, गांव के लड़कों के सुधार को नहीं शामिल किया, बाकी सबको शामिल किया गया है। इसकी व्याख्या देखते हैं। भारत में हरित क्रांति 1960 के दशक के मध्य प्रारंभ हुई। हरित क्रांति के परिणाम स्वरूप बीजों के उन्नत किस्म उपज, सिंचाई एवं खेती की उन्नति एवं तकनीकी उपयोग को बढ़ावा देना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी सफेद कपड़े में लगा करी का दाग साबुन लगाने पर लाल भूरे रंग में बदल जाता है क्योंकि साबुन की प्रकृति होती है। ऑप्शन ए क्षारीय, या ऑप्शन बी अम्लीय, या ऑप्शन सी क्षारकीय, या ऑप्शन डी उदासीन। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह क्षारकीय होती है। इसकी व्याख्या देखते हैं।
किसी सफेद कपड़े में लगा करी या दाग साबुन लगाने पर लाल भूरे रंग में बदल जाता है, क्योंकि साबुन की प्रकृति क्षारकीय होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हम जिन वस्तुओं का उपयोग या उपभोग करते हैं, खाली को छोड़कर सभी पृथ्वी पर उपलब्ध संसाधनों से प्राप्त किए जाते हैं। ऑप्शन ए घर्षण, या ऑप्शन बी जल से प्राप्त ऊर्जा, या ऑप्शन सी सूर्य से प्राप्त ऊर्जा, या ऑप्शन डी पवन से प्राप्त ऊर्जा। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, सूर्य से प्राप्त ऊर्जा। इसकी व्याख्या देखते हैं। हम जिन वस्तुओं का उपयोग या उपभोग करते हैं, सूर्य से प्राप्त ऊर्जा को छोड़कर सभी पृथ्वी पर उपलब्ध संसाधनों से प्राप्त किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विषाणु के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए वायरोलॉजी, या ऑप्शन बी पेइंडोलॉजी, या ऑप्शन सी बायोलॉजी, या ऑप्शन डी पैथोलॉजी। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह वायोलॉजी है। इसकी व्याख्या भी देखते हैं। वायोलॉजी विषाणुओं का अध्ययन है, पेंडोलॉजी मृदा मृदा निर्माण का अध्ययन, बायोलॉजी जीवों का अध्ययन और पैथोलॉजी रोगों की प्रकृति, लक्षणों व कारकों का अध्ययन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। ऑप्शन ए कोहनी की हड्डी, या ऑप्शन बी कान की हड्डी, या ऑप्शन सी प्रोटिस्टा, या ऑप्शन डी कलाई की हड्डी। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह कान की हड्डी है जिसे स्टेपीज कहते हैं। नेक्स्ट इसकी व्याख्या देखते हैं। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज है जो मनुष्य के कान में पाई जाती है। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर कहलाती है जो मनुष्य की जांघ में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बुद्ध ने पहला उपदेश कहाँ दिया था? ऑप्शन ए सारनाथ में, या ऑप्शन बी लुम्बिनी में, या ऑप्शन सी बोधगया में, या ऑप्शन डी कुशीनगर में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, यह सारनाथ में दिया था। बुद्ध ने पहला उपदेश अपना सारनाथ में दिया था। इसकी व्याख्या देखते हैं। बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। बुद्ध ने अपने उपदेश पाली भाषा में दिए। बुद्ध को छह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद पश्चात पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा की रात निरंजना नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान की प्राप्त हुआ था। ज्ञान की प्राप्ति के बाद ही वे बुद्ध के नाम से जाने जा गए तथा वह स्थान बोधगया कहलाया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी?
ऑप्शन ए कन्नौज में, या ऑप्शन बी थानेश्वर में, या ऑप्शन सी नालंदा में, या ऑप्शन डी प्रयाग में। इसका हम आपको राइट आंसर बता दें, ये थानेश्वर में थी हर्षवर्धन की राजधानी। इसकी व्याख्या भी जानते हैं। वर्ष 606 ईस्वी में 16 वर्ष की आयु में हर्षवर्धन थानेश्वर की गद्दी पर बैठा, जिस उसने गौड़ शासक संसाग को पराजित कर कन्नौज पर अधिकार कर लिया तथा उसने अपनी राजधानी बनाया। हर्षवर्धन को शिलादित्य के नाम से भी जाना जाता है। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में ही भारत यात्रा पर आया था। धन्यवाद। हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।